नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel R K Verma electrical पर। तो दोस्तों UPPCL की तरफ से एक लेटेस्ट अपडेट निकल कर आ रही है PRIVATIZATION को लेकर। यानी अब से कुछ ही समय पहले मीटिंग हुई थी और उस मीटिंग का क्या फैसला रहा आज की वीडियो में जानेंगे। यानी निजीकरण का जो फैसला है वो कब तक नहीं लिया जाएगा, यानी कब तक इस पर रोक लगा दी गई है और क्या हुआ है निजीकरण का, जानेंगे पूरा वीडियो में। तो पूरा विस्तार से वीडियो में अंत तक बने रहें। तो चलिए फिर दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके। और आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर लें, जिसका लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फाइनली दोस्तों निजीकरण का जो फैसला है उसका परिणाम आ गया है। यानी इस नोटिफिकेशन के द्वारा देखेंगे कब तक निजीकरण रुक गया है और इसमें क्या-क्या बिंदुओं पर बात की गई है, यानी क्या-क्या शर्तें रखी गई हैं। यानी पूर्वांचल विद्युत वितरण निगम लिमिटेड विघटन एवं निजीकरण के प्रस्ताव के विरोध में विद्युत कर्मचारी संयुक्त संघर्ष समिति उत्तर प्रदेश की नोटिस संदर्भ में माननीय पंडित श्रीकांत शर्मा जी, ऊर्जा मंत्री उत्तर प्रदेश सरकार एवं सुरेश खन्ना जी, माननीय वित्त मंत्री उत्तर प्रदेश सरकार के साथ विद्युत कर्मचारी संयुक्त संघर्ष समिति दिनांक 16/10/2020 को हुई वार्ता में सहमति के बिंदु, यानी क्या-क्या बिंदु ये रहे हैं। दिनांक की बात करें तो सोलह दस दो हज़ार को बीस को मीटिंग हुई है और उपस्थिति इसमें किस-किस की रही है ये आप देख रहे होंगे। मुख्य सचिव उत्तर प्रदेश शासन, अपर मुख्य सचिव ऊर्जा एवं अध्यक्ष Uttar Pradesh power corporation limited, प्रबंधक निदेशक Uttar Pradesh power transmission corporation, यानी ये जो है आपके इसमें उपस्थित रहे हैं। यानी लगभग सभी लोग इसमें उपस्थित रहे हैं और इसमें सभी के साइन इत्यादि आपको देखने को मिल रहे हैं। और आगे देख ले हैं, यानी पहला पॉइंट क्या रहा है। ऊर्जा मंत्री जी तथा माननीय वित्त मंत्री जी ने विद्युत कर्मचारी संघर्ष समिति के प्रतिनिधियों को आश्वस्त करते हुए कहा है कि पूर्वांचल विद्युत वितरण निगम लिमिटेड के विघटन एवं निजीकरण का प्रस्ताव वापस लिया जाता है। यानी फिलहाल इसके लिए जो प्रस्ताव है वापस लिया जाता है। इसके अतिरिक्त किसी भी अन्य व्यवस्था का प्रस्ताव विचाराधीन नहीं है। उत्तर प्रदेश में विद्युत वितरण निगमों की वर्तमान व्यवस्था में ही विद्युत वितरण में सुधार हेतु कर्मचारियों एवं अभियंताओं को विश्वास में लेकर सार्थक कार्रवाई की जाएगी। यानी जो भी कार्रवाई की जाएगी वो विद्युत निगम के जो कर्मचारी हैं उनको लेकर ही कार्रवाई की जाएगी। यानी आपका कर्मचारी एवं अभियंता को विश्वास लेने, विश्वास में लिए बिना उत्तर प्रदेश में किसी स्थान पर कोई निजीकरण नहीं किया जाएगा। यानी निजीकरण होगा तो इसके कर्मचारी अभियंताओं को विश्वास में लेकर ही किया जाएगा। और आगे देखते हैं दोस्तों।
पॉइंट टू की बात करें, संघर्ष समिति के साथ यह भी सहमति बनी है कि उपरोक्त बिंदु वन के अनुसार उत्तर प्रदेश के विद्युत वितरण निगमों में वर्तमान व्यवस्था में ही विद्युत वितरण के सुधार यथा राजस्व वसूली बेहतर उपभोक्ता सेवा के लिए मन, वचन एवं कर्म से सार्थक प्रयास किए जाएँगे। नंबर तीन की बात करें तो यह भी सहमति बनी है कि वितरण के क्षेत्र में भ्रष्टाचार मुक्त करने, बिलिंग एवं कलेक्शन एफिशिएंसियों का लक्ष्य प्राप्त करने तथा उपभोक्ताओं को पूर्णतः संतुष्ट करते हुए सार्थक कदम उठाते हुए विद्युत उपकेंद्रों को आत्मनिर्भर बनाने के कार्य में विद्युत कर्मचारी संयुक्त संघर्ष समिति प्रबंधन का शत प्रतिशत सहयोग करेगी, यानी समिति इसमें ज़्यादा से ज़्यादा सहयोग करेगी। जो मेन मुद्दे की बात करें तो पॉइंट चार में क्लियर किया गया है, यानी सुधार की उपरोक्त अनुसार कार्यवाही इस वित्तीय वर्ष में 15 जनवरी 2021 तक माननीय मुख्य माननीय ऊर्जा मंत्री जी प्रबंधन एवं विद्युत कर्मचारी संयुक्त समिति द्वारा मासिक समीक्षा की जाएगी। यानी फिलहाल इसका जो निजीकरण है वो 15 जनवरी 2021 तक फिलहाल के लिए रोक दिया गया है, यानी इसके बाद इसकी मासिक समीक्षा की जाएगी। आगे पॉइंट की बात करें तो वर्तमान आंदोलन के कारण किसी भी संविदा कर्मी, विद्युत कर्मी, अवर अभियंता एवं अभियंताओं के विरुद्ध किसी भी प्रकार की उत्पीड़न की कार्रवाई नहीं की जाएगी। आंदोलन के दौरान जिन स्थानों पर विद्युत कर्मचारियों या संविदा कर्मियों, जूनियर इंजीनियर, अभियंताओं तथा संघर्ष समिति के पदाधिकारियों या सदस्यों के विरुद्ध विभिन्न स्थानों पर दर्ज हुए मुकदमों को बिना शर्त वापस ले लिया जाएगा। और आगे देखते हैं, उपरोक्त सहमति के बिंदुओं के आलोक में विद्युत कर्मचारी संयुक्त समिति समिति उत्तर प्रदेश ने वर्तमान में जारी आंदोलन वापस लेने का सर्वसम्मत निर्णय ले लिया है। यानी आंदोलन अब समिति ने वापस ले लिया है, अब किसी भी जगह आंदोलन नहीं होगा। तो दोस्तों कल भी ये बात हुई थी, लेकिन कल इस पर सिग्नेचर नहीं किए गए थे, तो फाइनली इस पर अब सिग्नेचर वगैरह कर दिए गए हैं। ये आप देख रहे होंगे इंजीनियर शैलेंद्र दुबे, इन्होंने भी अपने सिग्नेचर कर दिए हैं। अखिलेश कुमार, इन्होंने भी आप सिग्नेचर कर दिए हैं। वीपी सिंह अध्यक्ष राज्य विद्युत परिषद अभियंता, इन्होंने भी कर दिए हैं। प्रभात सिंह महासचिव उत्तर प्रदेश विद्युत परिषद अभियंता संघ, इन्होंने भी इसमें कर दिए हैं। गोपाल बल्लभ पटेल, यह केंद्रीय अध्यक्ष विद्युत परिषद जूनियर इंजीनियर संगठन उत्तर प्रदेश, इन्होंने भी इसे सिग्नेचर कर दिए हैं। माया शंकर तिवारी, इन्होंने भी इसमें अपने, यानी लगभग सभी ने इसमें सिग्नेचर कर दिए हैं। और दोस्तों आगे देखते हैं वीडियो में, ये भी आगे देख रहे होंगे बी के सिंह कलहंस अध्यक्ष आंसुलेप संघ, इन्होंने भी सिग्नेचर कर दिए हैं। सुनील प्रकाश पाल, यानी फाइनली दोस्तों UPPCL का जो PRIVATIZATION है वो फिलहाल के लिए रोक दिया गया है। तो ये थी कुछ इंपॉर्टेंट INFORMATION UPPCL PRIVATIZATION के लेकर।
तो दोस्तों, अभी भी आपको थमना नहीं है, यानी आपको अभी भी ट्वीट करते ही रहना है, यानी ट्वीट ट्रेंडर में रहेगा तो ज़्यादा से ज़्यादा सरकार पर प्रेशर बनेगा, तो सरकार इस पर इसका प्राइवेटेशन करने का विचार नहीं करेगी। तो दोस्तों, अब आने वाले समय में जो परीक्षाएँ रुकी हुई हैं उस पर ही कार्य स्टार्ट हो जाएगा। जैसे कि आज एक वैकेंसी के ऑनलाइन स्टार्ट हो चुके हैं और आने वाले समय में जल्द ही आपको परीक्षाएँ देखने को मिल सकती हैं, क्योंकि जो कार्यालय की जो जितनी प्रक्रियाएँ हैं वो सभी इस इसी बाधा से बाधित हो रही थी। तो दोस्तों, अब आपको अपनी तैयारी अच्छे से करते रहना है। आने वाले यानी अक्टूबर के लास्ट में आपको UPPCL tg2 और इत्यादि जो परीक्षा है उसके एडमिट कार्ड आपको देखने को मिल सकते हैं और जल्द ही आपकी परीक्षा नवंबर, पूरे नवंबर में पूरी जितनी भी परीक्षा वो संपन्न करा ली जाएंगी। तो दोस्तों, ये थी कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। चैनल पर नहीं है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं ज़्यादातर ऐसी वीडियो लाता रहता हूँ। तो thank you for watching this video.